Hello friends, आज हम लोग मोबाइल से रिलेटेड जो कॉल फॉरवर्डिंग और मैसेज फॉरवर्डिंग से रिलेटेड जो क्राइम होते हैं या बैंक फ्रॉड होता है, आपने सुना होगा कि आपका मोबाइल आपके पास था, फिर भी ओटीपी, आपने किसी को ओटीपी भी नहीं बताया, फिर भी आपके बैंक से पैसे निकल गए। इस तरह के जो क्राइम होते हैं उसकी जो स्टार्टिंग होती है वो आपके मोबाइल से होती है, ठीक है। और ये दो डिपेंड है आपके कॉल फॉरवर्डिंग और मैसेज फॉरवर्डिंग से डायरेक्टली रिलेटेड है। तो मैं बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपका मोबाइल हैक हुआ है नहीं हैक हुआ है, ठीक है। यानी आप चेक कर सकते हो अपनी मोबाइल की सिक्योरिटी खुद ब खुद कि आपका मोबाइल सेफ है या इसके साथ कोई छेड़खानी हुई है, ठीक है। पहली बात, ये छेड़खानी होती कैसी है? जब आप आपसे कोई मोबाइल मांगता है जिसको आप जानते नहीं हो, हो सकता है कोई आपका नोन भी हो जो आपके साथ फ्रॉड कर सकता है, बैंक फ्रॉड कर सकता है, आपके बैंक से पैसा निकालना चाहता हो, तो वो आपका मोबाइल थोड़ी देर के लिए लेता है, एक कोड डायल करेगा और उसके बाद वो अपना नंबर डायल कर देगा। इससे होगा क्या, अब वो कोड, और मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे आपको क्योंकि बहुत सारे लोग उसको इलीगल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि आप अगर फ़ोन किसी को देते हो तो वह अगर आपका मैसेज फॉरवर्डिंग या कॉल फॉरवर्डिंग किया है कि नहीं किया है, आप कैसे जांचोगे, ठीक है। क्योंकि अगर आपका कॉल फॉरवर्ड हो चुका है तो फिर आपके मैसेज फॉरवर्ड हो चुका है तो आपके मोबाइल पे जो भी मैसेज आएंगे उसके पास भी जाएंगे, तो फिर उसको आपसे ओटीपी मांगने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए चेक करते हैं कैसे चेक करेंगे हम लोग। आपको खोल लेना है डायल बटन अपने कीपैड पे और इसमें डायल करना है एक नंबर स्टार हैश, दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पर नंबर टू वन हैश। ये, ये नंबर आपको डायल करना है अपने मोबाइल पे। एंड्रॉयड यूजर के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। नॉर्मल यूजर भी डायल कर सकते हैं इसके लिए। आप इसको इंटर मारोगे तो आपको आ, एक नीचे थोड़ी देर में आपको डिस्प्ले करेगा आउटपुट। तो आप यहाँ देखोगे call forwarding unconditionally voice not forwarded, ठीक है। तो मैसेज, अगर मैसेज फॉरवर्डेड लिखा हुआ है यहाँ पे, not forwarded तो ओके है, ठीक है, ओके। अगर आपका फॉरवर्डेड है तो मतलब आपका phone hacked है, किसी ने आपके फ़ोन के साथ छेड़खानी कर रखी है, आपका ओटीपी बाईपास हो सकता है, ठीक है। तो लोग बोलते हैं कि मैंने किसी को बताया नहीं फिर भी हो गया, तो आपको चेक करना होगा पहले आपका फ़ोन सेफ है कि नहीं। अगर आपका फ़ोन में साथ कोई छेड़खानी किया गया है, अगर आपका मैसेज फॉरवर्डिंग हो रही है, इनेबल्ड है, तो आप उसको क्या करोगे, कैसे डिसेबल करोगे, उसके लिए भी एक कोड है, ठीक है। तो उसके लिए भी मैं एक कोड बताने जा रहा हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके जितने भी जानकार हैं उनसे शेयर करें।
क्योंकि इस तरह के आए दिन बैंक फ्रॉड हो रहे हैं। किसी के अकाउंट से 1500, किसी के 1200, किसी के 2000, किसी के 6000, किसी के 5000 अकाउंट से करते जा रहे हैं। बहुत सारे लोग ये क्राइम होने के बाद मेरे से कांटेक्ट करते हैं, बाद में मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं आपको जो भी बताऊंगा पहले अवेयर कर सकता हूं, तो आप ध्यान दिए, ठीक है। बाद में बैंक भी आपका पैसा वापस नहीं करेगा क्योंकि आपके मिस्टेक से हुआ है, ठीक है, ये आपके तरफ से प्रॉब्लम हुआ है। तो आप इस चीज़ को रोकोगे कैसे, ये जो आपके मोबाइल में हो रहा है इसको कैसे जानोगे? तो जानने का तरीका मैंने बता दिया। अब अगर आप जान गए कि हाँ ये है तो सही, फॉरवर्डेड है मैसेज, अब मैं तुरंत कैसे इसको रोकूं, तो उसके लिए तरीका है हैश हैश अपने मोबाइल पे आपको टाइप करना है 002, यानी डबल जीरो टू आपको टाइप करना है, उसके बाद हैश टाइप करना है और उसके बाद आपको कॉल कर देना इस पर, ठीक है। तो आप देखोगे एम आई कोड स्टार्टेड, और ये क्या करेगा, आपके जो भी हैं अगर इनेबल्ड हैं तो उन सबको इरेज कर देगा सक्सेसफुली, ओके। जितने भी कॉल फॉरवर्डिंग थे, जो भी थे मैसेज फॉरवर्डिंग, सबको क्या कर देगा, इरेज कर देगा और आपका मोबाइल सेफ हो जाएगा इस तरह से। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल को सेव कर सकते हो, ठीक है। अगर आप जानना चाहते हो कि आपका, अ, जो मोबाइल का, अ, या आपके जो पर्सनल डिटेल्स हैं, जैसे आप फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या और भी बैंक में बहुत सारे अपने डिटेल्स डालते हो, वहाँ से भी हैकर्स लोग आपके डेटा चोरी करते हैं। अगर आपको जानना है और अपने आप को सेव करना है कि आपका डेटा, आपका पर्सनल डिटेल्स लीक हुआ है कि नहीं इंटरनेट पे कहीं पे, तो उसके लिए भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। और अगर आपको इंटरेस्टेड हो तो आप कमेंट में डाल देना, ठीक है, आप लोग डाल देना कि आप how to stay safe on internet और how to check you have been hacked और your personal details have been hacked or not, इस पे वीडियो बनाने के लिए, तो मैं उस पे वीडियो डाल दूंगा। सो, साथ देने के लिए thank you, thank you for watching, good night.